हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका zone tech digital online platform पर। जैसा कि आप सबको पता है, zone tech टीम ने आपके लिए एक नया प्रोग्राम लॉन्च किया है BCTQ। आज हम इस प्रोग्राम के अंडर CONTROL SYSTEM के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, unity feedback system has a forward transfer function G S equal to K upon S into S plus three और एस प्लस टेन। ओके, तो हमें निकालनी है the range of K for the system to be stable. तो हमें सिस्टम के स्टेबल होने के लिए के की रेंज निकालनी है, ठीक है। तो हम इस, इन, इस टाइप क्वेश्चन को कैसे सोल्व करते हैं, आर एच क्राइटेरिया से, ठीक है। रूथ हर्विट्ज क्राइटेरिया से हम के की वैल्यू सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो इसके लिए हमें क्या चाहिए, करेक्टरिस्टिक इक्वेशन चाहिए सबसे पहले। तो वो क्या होती है, one plus G S H S equal to zero, okay. और वन प्लस हमें क्या दे रखा है ट्रांसफर फंक्शन हमारा, यहाँ पे एच एस की वैल्यू क्या होगी, वन होगी, क्योंकि फीडबैक इन्होंने वन माना है, ठीक है। तो क्या है, K upon S into S plus three और S plus ten, okay, equal to zero. तो यहाँ से क्या बन जाएगा, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देता हूँ, S square plus thirteen S plus thirty multiply by S और प्लस के इक्वल टू जीरो। अब एस को मल्टीप्लाई कर दो तो क्या हो गया, एस क्यूब प्लस थर्टीन का स्क्वायर प्लस थर्टी एस और प्लस के। तो ये आ गई हमारी करेक्टरिस्टिक इक्वेशन, ठीक है, for a given transfer function, ठीक है। अब हम आर एच क्राइटेरिया यूज करेंगे, ठीक है। तो आर एच क्राइटेरिया क्या कहता है हमें कि हम एस की पावर थ्री, एस की पावर टू, एस की पावर वन और एस की पावर जीरो। यहाँ पे एस की पावर थ्री क्यों ली मैंने, क्योंकि हमारी जो इक्वेशन है उसमें हाईएस्ट पावर कितनी है, एस की पावर थ्री है, ठीक है। अगर यहाँ पे एस की पावर फोर होती है तो हम क्या लेते हैं, एस की पावर फोर, एस की पावर थ्री, एस की पावर टू, एस की पावर वन और एस की पावर जीरो। और हमें यहाँ पे चेक क्या करना होता है, जो हमारी फर्स्ट कॉलम है ना उसमें सारी जो टर्म्स है ना वो क्या आने चाहिए, पॉजिटिव आने चाहिए, तभी हमारा सिस्टम क्या होगा, स्टेबल होगा। अगर यहाँ पे साइन चेंज होता है तो इसका मतलब हमारा सिस्टम क्या है, अनस्टेबल है, ठीक है। तो यहाँ पे हमें के की वैल्यू निकालनी है सिस्टम के स्टेबल बने रहने के लिए, ठीक है। तो सबसे पहले लिखनी है हमें एस की पावर थ्री की वैल्यू, ठीक है। तो एस की पावर थ्री में ये आ जाएगा, इसके बाद ओड पावर आएगी यहाँ पे, ठीक है। तो पहली ओड पावर क्या है, एस की पावर थ्री, इसका कोफिशिएंट क्या है, वन, ओके। इसके बाद क्या आएगी, एस की पावर वन, इसका कोफिशिएंट कितना है, थर्टी, ठीक है। नीचे वाले में एस की पावर टू की हमें टर्म लिखनी है, तो एस की पावर टू में क्या है, थर्टीन, तो यहाँ पे क्या गया थर्टीन, और एस की पावर टू के बाद क्या आएगा, एस की पावर जीरो, तो कांस्टेंट यहाँ पे क्या है, के, तो यहाँ पे क्या जाएगा, के। ओके, फिर हमें निकालनी है एस की पावर वन, तो हम इसको कैसे सॉल्व करते हैं, पहले हम इसको इससे मल्टीप्लाई करते हैं, माइनस इसको इससे मल्टीप्लाई करते हैं और इस वाले टर्म का यहाँ पे डिवाइड करते हैं। तो इसको मैंने पहले इससे मल्टीप्लाई किया तो कितना आ गया, तेरह इंटू तीस माइनस वन इंटू के डिवाइड बाय थर्टीन, ये तो बनेगा। ओके, अगर इसको हम सॉल्व करें तो ये क्या बन रहा है, थ्री नाइन्टी माइनस के अपॉन तेरह, ठीक है, और आगे कोई टर्म नहीं आएगी, ठीक है, इसके नीचे यहाँ पे कोई टर्म नहीं आएगी, इसको जीरो मान सकते हो, ठीक है। फिर बात करते हैं इसकी पावर जीरो कोफिशिएंट कैसे निकलेगा, तो वो क्या होगा, इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे और इससे डिवाइड करेंगे। रुको एक बार, ये थोड़ा इसको दोबारा बना लेता हूँ मैं, आपको कन्फ्यूजन होगा कि ये कैसे लिखना है, ठीक है। तो इसको दोबारा लिख लेते हैं यहाँ पे, एस की पावर थ्री, एस की पावर टू, एस की पावर वन और एस की पावर जीरो। तो एस की पावर थ्री में क्या आ रहा था, वन थर्टी, ठीक है, यहाँ पे क्या आएगा तेरह और के, एस की पावर वन में क्या आएगा थ्री नाइन्टी माइनस के अपॉन तेरह, ठीक है, ये ऐसे बनेगा। ओके, फिर हमें क्या लिखना है, इसकी पावर जीरो निकालनी है, तो इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस यहाँ पे कुछ है नहीं तो इसको जीरो मानेंगे, तो इसको जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे जीरो हो जाएगा, फिर डिवाइड इससे करेंगे तो इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे, इससे डिवाइड कर रहे हैं तो यहाँ पे क्या आ गया, के आ गया, ठीक है। अब स्टेबल होने के लिए क्या होना चाहिए, ये जो फर्स्ट कॉलम है ना वो क्या होना चाहिए, सारी टर्म इसकी क्या होनी चाहिए, पॉजिटिव। ये तो होता है आर एच क्राइटेरिया कि फर्स्ट कॉलम की सारी वैल्यू क्या होनी चाहिए, पॉजिटिव होनी चाहिए। तो यहाँ से हम क्या कह सकते हैं, के की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो होगी और ये वैल्यू भी क्या होगी, ग्रेटर देन जीरो होगी। तो हमारी एक वैल्यू तो आ गई कि के की वैल्यू क्या है, ग्रेटर देन जीरो है, और सेकंड हम इससे निकालेंगे तो ये क्या कह रहा है, थ्री नाइन्टी माइनस के अपॉन तेरह ग्रेटर देन जीरो, तेरह जीरो से मल्टीप्लाई होगा तो जीरो चला जाएगा और ये इससे क्या आ जाएगा, थ्री नाइन्टी लेस देन के, ठीक है। तो एक रिलेशन हमारा ये आ गया, एक ये आ गया, ठीक है। तो के की वैल्यू क्या है, ग्रेटर देन तो जीरो आ रही है और थ्री नाइन्टी से क्या आ रही है, लेस देन आ रही है, ठीक है। तो हमारा राइट ऑप्शन इसमें क्या होगा, ए ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा कि ए की वैल्यू क्या होगी, जीरो से तो ज़्यादा होगी पर थ्री नाइन्टी से क्या होगी, कम होगी। Okay, for stable system, stable रहने के लिए क्या कंडीशन थी, इसकी जो फर्स्ट कॉलम थी वो क्या होनी चाहिए, ग्रेटर देन जीरो होनी चाहिए, मतलब पॉजिटिव होनी चाहिए। तो पॉजिटिव होने के लिए एक कंडीशन तो ये आ गई और दूसरे से हमने क्या निकाल लिया, के की वैल्यू लेस देन थ्री नाइन्टी, ठीक है। तो ये हमारा क्या हो गया, राइट आंसर हो गया ए, के की रेंज आ गई जीरो से थ्री नाइन्टी। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा है कि the feedback control system represented by the open loop transfer function G S H S equal to ten S in S plus two upon S plus one, S plus three और एस माइनस फाइव, ठीक है। तो आपसे पूछा है कि ये स्टेबल है, अनस्टेबल है, मार्जिनली स्टेबल है या इनसफिशिएंट डाटा है, ठीक है। तो आपको पता है फॉर स्टेबल सिस्टम क्या कंडीशन होती है, all the poles, all the poles must lie in left hand side, okay. और आपको पता ही है न्यूमरेटर से हम निकालते हैं जीरो, ठीक है, और डिनोमिनेटर से निकालते हैं पोल। तो स्टेबिलिटी कंडीशन क्या होती है कि सारे जो पोल है ना वो लेफ्ट हैंड साइड में होने चाहिए, मतलब उनका नेगेटिव वैल्यू आनी चाहिए। पर अगर हम देखें यहाँ से, तो यहाँ से एस की वैल्यू क्या आ रही है, इससे आ रही है माइनस वन, इससे आ रही है माइनस थ्री, पर इससे आ रही है प्लस फाइव। तो ये दोनों तो क्या है एल एच एस में है, ठीक है, पर ये हमारा क्या है राइट हैंड साइड में आ गया। इसका मतलब ये सिस्टम हमारा क्या होगा, अनस्टेबल होगा, ओके, ये हमारा क्या होगा, अनस्टेबल होगा, ठीक है। तो हम, हमारा क्वेश्चन क्या ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, तो हम डायरेक्ट इस, इससे देख के हम बता देंगे कि हमारा सिस्टम क्या होगा, अनस्टेबल होगा, ठीक है। और अगर आपको चेक करना हो तो आप क्या कर सकते हो, आर एच क्राइटेरिया से इसकी करेक्टरिस्टिक इक्वेशन लिखोगे, फिर उसमें एस की पावर फोर, एस की पावर थ्री ऐसे सब निकालोगे और ये सारी वैल्यू देखोगे, तो आप देखोगे कि यहाँ पे क्या हो रहा है, साइन चेंज हो रहा है, ठीक है, इसलिए ये क्या होगा, अनस्टेबल होगा। पर आपको ये सब करने की ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्ट कह सकते हो कि सारे जो पोल होते हैं ना वो लेफ्ट हैंड साइड में होने चाहिए, पर यहाँ पे पोल ये क्या है, यहाँ पे राइट हैंड साइड पे, इसलिए ये सिस्टम क्या होगा, अनस्टेबल होगा, ओके। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए, अनस्टेबल, ओके। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Match the match list 1 with list 2 and select the correct answer using the codes given below, ठीक है। तो आपको क्या दे रखा है, पहले में दे रखा है ट्रांसफर फंक्शन और फिर उनका दे रखा है इम्पल्स रिस्पॉन्स, ठीक है। तो हमें चेक करना है, और आपको पता ही है कि जब हम लाप्लास का लाप्लास लेते हैं किसका, इम्पल्स रिस्पॉन्स का, तो हमें क्या मिलता है, ट्रांसफर फंक्शन, ये रिलेशन होता है, ठीक है। तो हम चेक कर लेते हैं कि इस वाले के लिए, इस वाले सबके लिए क्या वेवफॉर्म बनेगी। तो पहले ए पार्ट को लेते हैं हम, तो हमारा ए पार्ट क्या था, one upon S into S plus one, ये तो था हमारा पहला पार्ट क्या था, one upon S into S plus one.
तो अगर हम इसको क्या करें, पार्शियल फ्रैक्शन करें तो s upon a plus b s plus one करें तो इसको जब सोल्व करेंगे तो क्या आएगा, one upon s minus one upon s plus one. S के लिए कोफिशिएंट क्या आएगा, वन आएगा, एस प्लस वन के लिए कोफिशिएंट क्या आएगा, माइनस वन आएगा, ठीक है। अब इसका अगर लाप्लास इन्वर्स लें हम, ठीक है, इसका one upon s into s plus one, तो वन अपॉन एस का लाप्लास क्या होगा, वन, इसका लाप्लास क्या होगा, ई की पावर माइनस टी, ओके। अब हम इसको डिजाइन करेंगे, तो डिजाइन करेंगे तो क्या करेंगे, ओके, तो हम दो वैल्यू लेंगे, एक तो लेंगे टी की वैल्यू ज़ीरो, एक लेंगे टी की वैल्यू इन्फिनेटिव। जब हम टी की वैल्यू ज़ीरो ले रहे हैं तो ये हमारा सिग्नल क्या बन रहा है, ज़ीरो, क्योंकि वन माइनस ई की पावर ज़ीरो क्या होती है, वन होती है, तो वन में से वन गया ज़ीरो। फिर लेंगे इन्फिनेटिव, इन्फिनेटिव लेंगे तो ई की पावर माइनस इन्फिनेटिव मतलब वन अपॉन ई की पावर इन्फिनेटिव, और ई की पावर इन्फिनेटिव क्या होती है, इन्फिनेटिव, तो वन अपॉन इन्फिनेटिव क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, तो इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, ज़ीरो, और वन माइनस ज़ीरो क्या हो जाएगा, वन। तो कहने का मतलब क्या है, अगर हम टी की वैल्यू ज़ीरो ले रहे हैं तो इसकी वैल्यू क्या आ रही है, ज़ीरो, और इन्फिनेटिव ले रहे हैं तो इसकी वैल्यू क्या आ रही है, वन आ रही है, ठीक है। तो ये सिग्नल कुछ ऐसे बनेगा, ये क्या है, वन तक जाएगा इन्फिनेटिव पे, ठीक है। तो इस सिग्नल के लिए हमारी वेवफॉर्म क्या आ गई, ये वाली, ओके। ऐसे ही हम सेकंड सिग्नल के ड्रॉ कर लेते हैं। तो सेकंड सिग्नल हमारा क्या है, one upon S plus one का square, one upon s plus one का स्क्वायर, ठीक है। अगर इस हम इसका लाप्लास इन्वर्स लें, ठीक है, तो वो क्या होगा, टी ई की पावर माइनस टी, क्योंकि टी का लाप्लास क्या होता है, वन अपॉन एस स्क्वायर, और ई की पावर टी से इसको मल्टीप्लाई कर देंगे तो एस में चेंज क्या होगा, एस प्लस वन हो जाएगा, ठीक है। तो one upon s plus one square का लाप्लास क्या होगा, टी ई की पावर माइनस टी, ठीक है। अब इसको डिजाइन करना है हमें, तो टी का आपको पता ही है ग्राफ कैसे बनता है, एक स्ट्रेट लाइन बनेगी बीच में से, क्योंकि ये दोनों आपस में क्या होंगे, प्रोपोर्शनल होंगे। सेकंड ए की पावर माइनस टी, तो इसका ग्राफ कुछ कैसे बनेगा, इसकी वैल्यू क्या होगी, <clears throat> जीरो पे तो क्या होगी, मैक्सिमम होगी, और इन्फिनिटी पे क्या होगी, जीरो होगी, ठीक है। अब इन दोनों को क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है, तो इसका ग्राफ कुछ ऐसे बनेगा, ओके। तो ये हो गया हमारे इस फंक्शन के लिए ग्राफ, पहले वैल्यू बढ़ेगी फिर कम होगी, ओके। अब लेते हैं तीसरा फंक्शन हमारा, तीसरा हमारा क्या है, ओके ये तीसरा फंक्शन है हमारा one upon S plus one का स्क्वायर प्लस वन। ओके, इसका हमें क्या लेना है, लाप्लास इनवर्स। ठीक है, तो हमारा इम्पल्स रिस्पॉन्स निकल के आएगा, तो इसका लाप्लास इनवर्स लेंगे तो क्या आएगा, ई की power minus t sine t. Sine t का क्या होता है Laplace equal to one upon S square plus one. अगर हम इसको ई की पावर माइनस टी से मल्टीप्लाई कर देंगे तो एस में चेंज आया क्या आएगा, एस प्लस वन हो जाएगा। ठीक है, तो इसका लाप्लास इनवर्स क्या होगा, ई की पावर माइनस टी और साइन टी। ठीक है, अब इसको प्लॉट करते हैं तो यहाँ पे क्या हो रहा है, साइन टी फंक्शन ई की पावर माइनस टी के साथ क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है। ठीक है, तो साइन टी डिक्रीज हो रहा है तो ऐसे होगा, वैल्यू क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है साइन फंक्शन की, तो हमारा ग्राफ कुछ ऐसे बनेगा। ठीक है, ई की पावर माइनस टी और साइन टी के लिए। ठीक है, अब फोर्थ हमारा क्या है, फोर्थ हमारा है one upon S square plus one, one upon S square plus one. इसका लाप्लास इनवर्स ले लीजिए, तो वो तो पता ही क्या होता है, साइन टी। अब हमें साइन टी का ग्राफ बनाना है तो साइन टी का आपको पता ही है कैसे बनता है। दोनों में क्या हो गया, जो पीक है वो क्या रहेंगे, सेम रहेंगे। ओके, तो कुछ ऐसे बनेगा। ओके, तो हमने चारों ट्रांसफर फंक्शन के लिए इम्पल्स रिस्पॉन्स को प्लॉट कर लिया। ठीक है, वापस में कंपेयर कर लेते हैं कि क्या होगा। तो हमारा पहला सिग्नल था ए, तो ए को हमने प्लॉट किया था तो कैसा बन रहा था, सेकंड के जैसा। ठीक है, हमने बी को प्लॉट किया था तब कैसा बन रहा था, वन के जैसा। ओके, जब हमने सी को प्लॉट किया था तो कैसा बन रहा था, साइन फंक्शन ई की पावर माइनस टी के साथ डिक्रीज हो रहा था। ठीक है, तो ये क्या है, फोर, फोर के जैसा। और डी हमारा कैसा बन रहा था, साइन टी का फंक्शन था तो थ्री के जैसा। तो हमारा आंसर क्या हो गया, ए टू के साथ मैच करेगा, बी वन के साथ, सी फोर के साथ और डी थ्री के साथ। तो आंसर हमारा क्या हो गया, two one four three, two one four three. A इसका क्या होगा, राइट आंसर होगा। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। For the system shown in figure with the damping ratio zeta equal zeta of point seven and under damped undamped natural frequency omega n of four radian per second, the value of K and A. ठीक है, तो आपको एक तो जीटा की वैल्यू दे रखी है और एक आपको ओमेगा एन की वैल्यू दे रखी है, और आपको दिए हुए ट्रांसफर फंक्शन के लिए, ये ओपन लूप ट्रांसफर फंक्शन के लिए आपको के और ए की वैल्यू कैलकुलेट करनी है। ठीक है, तो ये कैसे करेंगे, तो इसको करने के लिए हम करेक्टरिस्टिक इक्वेशन लिखेंगे।
ठीक है। और उसको स्टैंडर्ड इक्वेशन से कंपेयर कर देंगे तो हमें ओमेगा एन और जीटा की वैल्यू पता है, तो इस वाले इक्वेशन में दो क्या वैल्यू है, के और ए, उनकी वैल्यू निकल के आ जाएगी, ठीक है। तो इसके लिए लिखते हैं हम करेक्टरिस्टिक इक्वेशन, वो क्या होती है, one plus G S H S equal to zero, ठीक है। तो यहाँ पे जी एस कितना है, K upon S into S plus two, ये तो जी एस की वैल्यू है, एच एस की वैल्यू क्या है, one plus A S, okay. तो ये हमारी क्या बन गई, करेक्टरिस्टिक इक्वेशन बन गई। इसको अब अब सिंप्लीफाई कर लेते हैं। तो सिंप्लीफाई करेंगे तब क्या होगा, ये वाला टर्म इससे मल्टीप्लाई होगी तो S square plus two S, और के को इससे मल्टीप्लाई कर दो तो क्या आ गया के और K A S equal to zero. अब एस स्क्वायर को अलग ले लो और एस को अलग ले लो, तो ये क्या गया two plus K A into S plus K equal to zero, ये आ गया। तो हमारी दिए हुए सिस्टम के लिए करेक्टरिस्टिक इक्वेशन बन गई ये वाली, और इसको हम अब स्टैंडर्ड इक्वेशन से क्या करेंगे, कंपेयर कर देंगे। स्टैंडर्ड इक्वेशन क्या होती है, omega square plus two zeta omega N S plus omega N square, ठीक है। जब हम इक्वेशन वन को टू के साथ कंपेयर करेंगे तो हमारी के की वैल्यू क्या आ गई, ओमेगा एन स्क्वायर, ठीक है। और ओमेगा एन की वैल्यू में दे रखी है क्वेश्चन में, क्या है <clears throat> फोर, और जीटा की वैल्यू पॉइंट सेवन, ओमेगा एन की वैल्यू फोर एंड जीटा की वैल्यू पॉइंट सेवन, ये में क्या है गिवन, ओके। तो यहाँ से के की वैल्यू क्या आ जाएगी, फोर का स्क्वायर मतलब सिक्सटीन, तो यहाँ से हमारी के की वैल्यू तो आ गई सिक्सटीन, ओके। अब सेकंड हम क्या करेंगे, इस वाले पार्ट को इससे कंपेयर करेंगे तो two zeta omega N equal to क्या हो जाएगा हमारा, टू प्लस के ए, ओके। और आपको जीटा की वैल्यू पता है कितनी है, पॉइंट सेवन, ओमेगा एन की वैल्यू कितनी है फोर, आपको दे रखी है क्वेश्चन में, इक्वल टू टू प्लस के की वैल्यू हमने कैलकुलेट कर ली कितनी थी सिक्सटीन, और ए बचा यहाँ पे, तो यहाँ से हमें ए की वैल्यू निकालनी है, ओके। तो सिक्सटीन ए इक्वल टू हम क्या कह सकते हैं, ये हो जाएगा टू इंटू वन पॉइंट एट, क्योंकि ये बनेगा टू पॉइंट एट और टू पॉइंट एट में से माइनस वन गया तो क्या बचा वन पॉइंट एट, और टू हमने कॉमन लिया था, ठीक है। ये तो मैंने सिंपल सिंप्लीफाई किया है। तो ये क्या हो गया two into one point eight divide by sixteen, तो ये क्या गया आठ, ये क्या गया point nine, okay two, okay two से मल्टीप्लाई हो रहा है two into one point eight upon sixteen, ठीक है, टू से एट हो जाएगा, ओके। और ये डिवाइड करेंगे तो एटीन को करेंगे दो से डिवाइड वन पॉइंट एट को, तो ये क्या आएगा पॉइंट का नाइन और नीचे क्या आएगा फोर, पॉइंट नाइन और ये फोर, ओके। तो यहाँ से निकल के आएगा point two two five, okay. ये हो गई हमारी ए की वैल्यू। तो के की वैल्यू सिक्सटीन आ गई और ए की वैल्यू क्या आ गई पॉइंट टू टू फाइव आ गई।
तो सी हमारा क्या होगा, right answer for this question. ठीक है, तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Consider the equation 2 की पावर s की power 4 plus s cube plus 3 s square plus 5 s plus 10 equal to 0. The number of root of this equation has in the right right of s plane. ठीक है, तो हमें इस इक्वेशन से पता करना है कि कितने इसके रूट क्या होंगे, राइट हैंड साइड पे एग्जिस्ट करेंगे। तो हम क्या यूज़ करते हैं, R S criteria, R S criteria. और इसकी फर्स्ट कॉलम में जितने साइन चेंज होंगे उतने रूट क्या करेंगे, राइट हैंड साइड पे एग्जिस्ट करेंगे। ठीक है, तो वैसे निकालते हैं इसको, तो सोल्व करो, एस की पावर थ्री हो जाएगा फोर टू वन और एस की पावर जीरो तक हम कैलकुलेट करेंगे। ठीक है, एस की पावर फोर में क्या आएगा, इसका कोएफिशिएंट कितना है टू, फोर के बाद क्या आएगा टू, फिर क्या आएगा एस की पावर जीरो मतलब टेन। ठीक है, एस की पावर थ्री के कोएफिशिएंट कितना है वन, और एस की पावर थ्री के बाद आएगा एस की पावर वन, तो यहाँ पे कितना है फाइव। तो ये हमने लिख लिया इस इक्वेशन से। अब हम कैलकुलेट करना है इसकी पावर टू, तो हम कैसे करते हैं, पहले इसको इससे मल्टीप्लाई करते हैं वन इंटू थ्री माइनस, फिर इसको इससे मल्टीप्लाई करते हैं टू इंटू फाइव और डिवाइड बाई किससे करते हैं इससे, तो वन। तो यहाँ से क्या निकल के आया, थ्री माइनस टेन मतलब माइनस का सेवन। ओके, ये निकल के आएगा। अब हमें यहाँ पे निकालना है, तो इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो वन इंटू टेन, यहाँ पे कोई टर्म नहीं है तो इसको हम जीरो लिख सकते हैं, जीरो को इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो इंटू टू और डिवाइड बाई करेंगे वन से, तो ये क्या आएगा टेन। ओके, अब हमें निकालना है इसकी पावर वन का क्या होगा, तो इसको पहले इससे मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस इससे मल्टीप्लाई और डिवाइड बाई दिस, तो minus seven into five minus one into ten और डिवाइड बाय माइनस का सेवन। ओके, तो यहाँ से क्या निकल के आएगा, minus forty five by minus seven, minus से माइनस कैंसिल आउट, मतलब इसकी पॉजिटिव वैल्यू आएगी, वो क्या है forty five by seven. Okay, फिर हमें यहाँ वैल्यू निकालनी है तो इसको जीरो और यहाँ भी क्या हो जाएगा जीरो, तो कोई वैल्यू नहीं आएगी, यहाँ पे क्या आएगी जीरो। ओके, अब हमें क्या करना है, एस की पावर जीरो के लिए निकालना है, तो क्या करेंगे, इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस इससे मल्टीप्लाई डिवाइड बाई दिस, इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो हो जाएगा, तो इसको इससे मल्टीप्लाई किया, इससे डिवाइड किया तो यहाँ मतलब टेन आ गया। ठीक है, तो ये हमारा बन गया आर एस क्राइटेरिया। अब हमें चेक करना है इस कॉलम में number of sign change. Okay, जितने इसमें साइन चेंज होंगे वही वैल्यू किसकी होगी कि राइट हैंड साइड में उतने पोल एग्जिस्ट कर रहे हैं। ठीक है, तो देखते हैं, तो प्लस टू से ये वन बना, साइन चेंज नहीं हुआ। ठीक है, पर वन से क्या बन रहा है माइनस का सेवन, तो एक साइन चेंज यहाँ पे हो गया। फिर माइनस सेवन क्या जा रहा है प्लस के पे तो दो साइन चेंज हो गए, ठीक है, और यहाँ प्लस है तो यहाँ साइन चेंज नहीं हुआ। तो कहने का मतलब है कि फर्स्ट कॉलम में दो साइन चेंज हो रहे हैं, एक यहाँ पे प्लस से माइनस जा रहा है और फिर माइनस से क्या हो रहा है, प्लस हो रहा है, ठीक है। तो हम क्या कहेंगे, दो साइन चेंज हो रहे हैं, इसका मतलब दो जो हमारे पोल है ना वो कहाँ एग्जिस्ट करेंगे, right half of S plane. तो इसका आंसर होगा टू। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Which of the following are the characteristic of root locus of G S H S equal to K S plus five, S plus one, S plus three. Okay, तो पहले समझ लेते हैं रूट लोकस क्या होता है। रूट लोकस की कुछ इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज पढ़ लेते हैं। रूट लोकस, इसके इंपॉर्टेंट पहला पॉइंट क्या है, ये क्या होता है, symmetrical about real axis. Okay, तो रियल एक्सिस के ऊपर जो बनेगा ना वही नीचे बनेगा, दोनों आपस में क्या होंगे, सिमेट्रिकल होंगे। पहला पॉइंट तो इसे याद रखना आपको। और इसमें हम सबसे पहले क्या करते हैं, पी कैलकुलेट करते हैं। पी क्या है, ओपन लूप पोल। ओके, हमें ट्रांसफर फंक्शन दे रखा होगा, वहाँ से अपन ओपन लूप पोल निकाल लेंगे और जेड निकाल लेंगे। जेड क्या है, open loop zeros, open loop zeros. और आपको याद रखना है कि जो हमारा रूट लोकस होता है ना वो पोल से स्टार्ट होता है और जीरो पे क्या होता है, ख़त्म होता है, ठीक है। और अगर जीरो पे ख़त्म नहीं होगा तो कहाँ ख़त्म होगा, इन्फिनिटी पे। उसकी वैल्यू क्या निकालेंगे, P minus Z equal to जो वैल्यू आएगी ना उसे हम बोलते हैं number of asymptote, number of asymptotes, ठीक है। तो हमारा जो रूट लोकस है वो या तो क्या होगा, जीरो पे ख़त्म होगा या क्या होगा, इन्फिनिटी पे ख़त्म होगा। इन एसिम्प्टोट का मतलब क्या होते हैं, जो रूट लोकस हमारा क्या जाएगा, इन्फिनिटी तक जाएगा, ठीक है, उसे बोलते हैं एसिम्प्टोट। उसकी वैल्यू कैसे निकलती है, पी माइनस जेड। जो वैल्यू आएगी ना उतने हमारे रूट लोकस क्या जाएंगे, इन्फिनिटी तक जाएंगे, और जेड की जो वैल्यू होगी ना उतने रूट लोकस हमारे जेड पे क्या हो जाएंगे, खत्म हो जाएंगे, ठीक है। फिर हमें निकालना होता है angle of asymptote, angle of asymptotes, ठीक है। तो उस, वो कैसे निकलता है, theta equal to two Q plus minus one upon P minus Z into one eighty. Okay, तो यहाँ पे क्यू की वैल्यू हम जीरो वन टू ऐसे पुट करते जाएंगे और हमें एंगल ऑफ एसिम्प्टोट निकाल लेंगे, ठीक है। अब बताती है जो एसिम्प्टोट होता है ना वो इंटरसेक्ट कहाँ करता है हमारे रियल एक्सिस पे, तो उसके लिए हम निकालते हैं सेंट्रोइड। सेंट्रोइड और सेंट्रोइड निकालने के लिए हम क्या करते हैं, summation of open loop poles open loop poles minus summation of open loop zeros, okay, divide by P minus Z. ये होता है सेंट्रोइड का फॉर्मूला। और आपसे डायरेक्ट पूछा भी जा सकता है कि ये हमारा ट्रांसफर फंक्शन है, इसके लिए सेंट्रोइड की वैल्यू कैलकुलेट कीजिए, ठीक है। तो आपके जेई लेवल पे ये सब पूछा जाता है, सेंट्रोइड, एंगल ऑफ एसिम्प्टोट या नंबर ऑफ एसिम्प्टोट जो इन्फिनिटी पे जा रहे हैं, ठीक है। और ये सिमेट्रिकल होता है रियल एक्सिस के। अब हमारे क्वेश्चन की बात करते हैं हम, ठीक है। हाँ, एक पॉइंट रह गया, वो आगे देखेंगे, ठीक है। हमारा हमारा ट्रांसफर फंक्शन क्या है, K equal to G S H S equal to ये वाला है, ठीक है। तो हम इसके लिए सबसे पहले देख लेते हैं कि इसमें पोल कितने हैं। तो पोल देखें तो पोल क्या होते हैं, नीचे वाले होते हैं, तो दो पोल हैं इसमें। अब बात करते हैं जीरो कितने हैं, तो जीरो क्या उनसे होते हैं ऊपर वाले, ऊपर वाले न्यूमरेटर से हम क्या निकालते हैं जीरोज, और डिनोमिनेटर से निकालते हैं हम पोल्स। तो पोल हमारे टू है और डिनोमिनेटर में कितने हैं, जीरो कितने हैं, वन, क्योंकि एक ही है इसका फंक्शन एस प्लस फाइव, ओके। तो यहाँ से क्या होगा, पी माइनस जेड हमारा क्या आएगा, वन। तो कहने का मतलब क्या है, इसमें दो रूट लोकस होंगे ना, तो एक तो जीरो पे ख़त्म हो जाएगा, एक हमारा क्या जाएगा, इन्फिनिटी तक जाएगा, ओके। तो पहला पॉइंट हम इससे ये कह सकते हैं, ठीक है। अगर हम इसको समझें कि रूट लोकस हमारा कैसे बनेगा इससे, ठीक है, तो पहले इससे सेंट्रोइड निकाल लेते हैं, ओके। सेंट्रोइड, सेंट्रोइड क्या होता है, जो हमारे ओपन लूप पोल्स है वो ऐड करेंगे, तो पोल यहाँ से क्या आएगा, एस की वैल्यू आएगी माइनस वन और माइनस थ्री, दोनों को ऐड किया तो क्या हो गया, माइनस का फोर, ठीक है। और माइनस करेंगे किससे, <clears throat> फाइव से, क्योंकि यहाँ से क्या आएगा, जीरो क्या आएगा, इसकी S equal to minus five आएगा, तो माइनस माइनस फाइव, ओके, ये तो होगा number of poles minus number of zeros, okay. फिर पी, पी माइनस जेड क्या है, वन है, तो यहाँ से क्या आ गया, वन आ गया, ओके। यहाँ से क्या आ गया, वन आ गया। अब हम इसको प्लॉट करते हैं, तो हमारा जीरो क्या है, एक तो क्या है माइनस वन पे, एक क्या है माइनस थ्री पे, और एक हमारा क्या है जीरो का है यहाँ पे माइनस फाइव पे हमारा, ठीक है। तो हमने जीरो और ये जीरो को रिप्रेजेंट कर रहा है और ये दोनों किसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं, पोल को। ये होती है हमारी इमेजिनरी एक्सिस और ये होती है हमारी रियल एक्सिस, ओके। तो <clears throat> अब बात आती है कि रूट लोकस कहाँ एग्जिस्ट करेगा। तो रूट लोकस कहाँ एग्जिस्ट करता है कि उसके हम राइट साइड देखते हैं, अगर ऑड नंबर ऑफ पोल और जीरो एग्जिस्ट होना वहाँ पे हो तो वहाँ पे एग्जिस्ट करेगा। तो जैसे ये वाला एरिया है, ठीक है, इसके अगर राइट साइड में देखें तो एक ही पोल एग्जिस्ट कर रहा है, मतलब एक तो रूट लोकस यहाँ एग्जिस्ट करेगा। अब यहाँ की बात करें तो इसके साइड में इधर राइट साइड में क्या है, इवन नंबर ऑफ पोल्स है, तो यहाँ पे एग्जिस्ट नहीं करेगा। फिर क्या करेगा, यहाँ पे एग्जिस्ट करेगा, ओके।
और रही सेंट्रोइड की बात, तो यहाँ पे क्या है, एसिम्प्टोट कितने हैं, वन है, तो वन के लिए हम centroid angle of asymptote calculate नहीं करते। ओके, ये दोनों चीज़ें हम कैलकुलेट नहीं करते। अगर पी माइनस जेड की वैल्यू टू होती, थ्री होती, तब हमें सेंट्रोइड निकालना पड़ता और एंगल ऑफ एसिम्प्टोट भी निकालना पड़ता, ठीक है, पर यहाँ पे हमें इसकी ज़रूरत नहीं पड़ती। ओके, तो एक हमारा रूट लोकस यहाँ एग्जिस्ट करेगा और एक हमारा रूट लोकस यहाँ एग्जिस्ट करेगा, ठीक है। तो इसको हम बनाना चाहें तो क्या होगा कि एक तो इससे निकला, ठीक है, और एक इससे निकला, तो यहाँ पे कोई एक ब्रेक वे पॉइंट निकलेगा, वहाँ से क्या होगा, ये यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे क्या होगा, एक तो जीरो पे ख़त्म हो जाएगा और एक ये इन्फिनिटी पे चला जाएगा, ठीक है। तो ये रूट लोकस बनेगा हमारा, एक यहाँ से चला, ये आ गया इधर, और ये मान लो जीरो पे ख़त्म हो गया, दूसरे वाला यहाँ से आया और ये यहाँ पे इंटरसेक्ट किया और इन्फिनिटी पे चला गया, क्योंकि एक तो हमारा जीरो पे ख़त्म हो रहा था और एक हमारा इन्फिनिटी पे ख़त्म हो रहा था, तो कुछ ऐसा बनेगा, ठीक है, इसका रूट लोकस। तो अभी देख लेते हैं इन्होंने क्या क्या पॉइंट दे रखे हैं हमें। ये हमें दे रखा है ट्रांसफर फंक्शन, इसके लिए हमने रूट लोकस ड्रॉ कर लिया, ठीक है। तो कह रहा है कि इट हैज़ वन एसिम्प्टोट, ठीक है। अभी हमने देखा था कि पी माइनस वन क्या है, जेड है, वन आ रहा है, तो वन मतलब इसका वन एसिम्प्टोट होगा, तो ये हमारा स्टेटमेंट क्या है, सही है, क्योंकि पोल कितने हैं, टू है और जीरो कितने हैं, वन है, तो पी माइनस जेड क्या है, वन आया, और P minus Z, P minus Z क्या रिप्रेजेंट करता है कि नंबर ऑफ एसिम्प्टोट कितने हैं, तो वो क्या आ गया, वन आ गया। Second, it has intersection with imaginary, imaginary axis, okay, J omega axis मतलब इमेजिनरी एक्सिस, तो आप देख रहे हो कि ये वाली क्या है, इमेजिनरी एक्सिस है, तो इस पर कोई इंटरसेक्शन इसका नहीं हो रहा। रूट लोकस हमारा क्या है, ये है, ये है और ये है, ओके, तो ये इमेजिनरी एक्सिस से इंटरसेक्ट नहीं कर रहा, तो ये स्टेटमेंट क्या है हमारा, गलत है। Second, it has two real axis intersection, okay, तो आप देख रहे हो कि ये क्या है, हमारी रियल एक्सिस है, और एक तो यहाँ पे और एक यहाँ पे, ये दो जगह इंटरसेक्ट कर रहा है रियल एक्सिस को, तो ये क्या होगा, it has two real axis intersection, तो तीसरा स्टेटमेंट हमारा सही है। अब ये कह रहा है it has two zeros in infinitive, ठीक है, तो ये स्टेटमेंट भी क्या है, गलत है, क्योंकि ऊपर क्या अगर एस स्क्वायर होता ना तब कह सकता था कि इसकी टू जीरो क्या है, इन्फिनेटिव पे है, पर ऊपर क्या है, एस की पावर है ही नहीं, तो एस की पावर जीरो है, तो कोई भी वहाँ पे जीरो इन्फिनेटिव पे नहीं है, ओके। तो यहाँ से हमने क्या देखा, वन और थ्री स्टेटमेंट हमारा क्या है, सही है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा, डी, ओके। ये सब जो मैंने बताया ना आपको, ये रूट लोकस के पॉइंट है और ये मैंने इससे रूट लोकस ड्रॉ कर दिया। अगर हम पूरा रूट लोकस ड्रॉ करें तो इसके काफ़ी सारे स्टेप्स लेने पड़ेंगे हमें, काफ़ी लेंथी हो जाएगा, पर आपको रूट लोकस ड्रॉ करना मेरे, मेरे अकॉर्डिंग आपको आता है, तो हमने इसका रूट लोकस ऐसे इमेजिनरी ड्रॉ कर लिया कि ऐसा कुछ रूट लोकस बनेगा, क्यों एक पॉइंट तो क्या होगा, ये जीरो, ये यहाँ से स्टार्ट हो गया तो ये ख़त्म तो यहाँ पे होगा नहीं। हमने पढ़ा है कि एक तो क्या होगा पोल पे ख़त्म होगा और एक क्या होगा इन्फिनिटी पे ख़त्म होगा। तो हमने मान लिया कि यहाँ पे कोई ब्रेक पॉइंट होगा इसका इन दोनों के बीच में, वहाँ से ये इधर आएगा और एक जीरो पे ख़त्म हो जाएगा और एक इन्फिनिटी पे ख़त्म हो जाएगा। ये हम आइडिया लगा सकते हैं। और आइडिया से हमने क्या बना लिया, इसका रूट लोकस बना लिया और फिर हमने इसके चारों पॉइंट देख लिए। तो हमने देखा कि दो पॉइंट इससे सेटिस्फाई कर रहे हैं, दो पॉइंट नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो हमारा आंसर क्या हो गया, वन और थ्री। आपको एग्जाम में भी ऐसे ही करना पड़ेगा, आप रियल रूट लोकस नहीं बनाओगे, आप आइडिया लगाओगे कि ऐसा कुछ रूट लोकस बनेगा और फिर आप उसको कंपेयर कर लोगे, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि the root locus plot of the open loop transfer function G S H S equal to K upon S into S plus two into S plus four, ठीक है। तो इसके लिए हमें क्या बनाना है, रूट लोकस प्लॉट करना है, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम देखेंगे नंबर ऑफ पोल कितने हैं, नंबर ऑफ पोल कितने हैं, तीन, S, S plus two, S plus four, ये तीनों क्या है, पोल है, ठीक है। और यहाँ पे जीरोस कितने हैं, एक भी जीरो नहीं है क्योंकि ऊपर एस की पावर कुछ नहीं है तो क्या एक भी जीरो नहीं है। तो यहाँ पे पी माइनस जेड हमारा क्या आ गया, थ्री, मतलब जो एसएम जो हमारा रूट लोकस होगा वो इन्फिनिटी पे जाएगा। कहाँ पे, तीन एसिम्प्टोट बनेंगे, तीन जगह से क्या जाएगा, इन्फिनिटी पे जाएगा, ओके। तो यहाँ हमें एंगल ऑफ एसिम्प्टोट भी निकालना पड़ेगा और सेंट्रोइड भी निकालना पड़ेगा, दोनों चीज़ हमें निकालनी पड़ेगी, ठीक है। तो पहले निकालते हैं एंगल ऑफ एसिम्प्टोट। तो इसका फॉर्मूला क्या था, two Q plus one into one eighty upon P minus Z, ठीक है। सबसे पहले मैं क्यू की वैल्यू क्या कर रहा हूँ, जीरो पुट कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। तो one eighty upon P minus Z, one eighty, P minus Z क्या है, थ्री, तो one eighty divide by three, angle क्या आ गया पहला हमारा सिक्सटी, ठीक है। अगर बात करें दूसरे एंगल की तो क्यू की वैल्यू हम क्या करेंगे, वन पुट करेंगे, क्यू की वैल्यू वन पुट करेंगे तो टू इंटू टू मतलब टू इंटू वन मतलब टू प्लस वन मतलब थ्री, तो जो ये एंगल आया ना उसको क्या करेंगे, थ्री से डिवाइड कर देंगे, थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये क्या आ जाएगा, वन एटी। अब बात करें क्यू की वैल्यू हम क्या करेंगे, टू पुट करेंगे तो टू इंटू टू क्या हो जाएगा, फोर, फोर प्लस वन मतलब फाइव, तो इसको फाइव से मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या आएगा, थ्री हंड्रेड। तो हमारे तीनों एंगल आ गए एसिम्प्टोट के कि एक तो सिक्सटी डिग्री, एक वन एटी डिग्री, एक थ्री हंड्रेड डिग्री। इन तीनों एंगल के पास से हमारा रूट लोकस क्या जाएगा, इन्फिनिटी पे जाएगा, ओके। अब निकालते हैं सेंट्रोइड। तो वो क्या था, summation of pole minus summation of zero upon P minus Z, okay. तो पोल हमारे क्या है, एस इक्वल टू जीरो है, माइनस टू है और माइनस फोर, इनको ऐड किया तो क्या आ गया, माइनस का सिक्स, और जीरो हमारा क्या है, है नहीं, तो ये क्या हो जाएगा माइनस जीरो, और पी माइनस जेड यहाँ पे क्या है, थ्री, ओके। तो हमारा सेंट्रोइड क्या आ गया, माइनस टू, मतलब इसको पॉइंट के फॉर्म में रिप्रेजेंट करें तो क्या होगा, माइनस टू और जीरो, ये हमारा क्या आ गया, सेंट्रोइड।
सेंट्रोइड, ओके, माइनस टू और जीरो। और सेंट्रोइड क्या होता है, एसिम्प्टोट रियल एक्सिस पे जहाँ इंटरसेक्ट करते हैं उसे हम कहते हैं सेंट्रोइड, ठीक है। तुमने सारी वैल्यूज निकाल ली, अब रूट लोकस ड्रॉ करते हैं इसका। तो हमारा फंक्शन क्या था, के upon S into S plus two और एस प्लस फोर, ठीक है। तो सबसे पहले पोल और जीरो को हम इसमें रिप्रेजेंट कर देते हैं। ये हमारी क्या होगी, इमेजिनरी एक्सिस, और ये हमारी क्या होगी, रियल एक्सिस, ओके। तो हमारे क्या रही है, एस की वैल्यू जीरो, माइनस टू और माइनस फोर, जीरो, ये मान लिया माइनस टू और ये मैंने मान लिया minus four, minus four, minus two और जीरो, ठीक है। तो वैसे ही ये क्या है, <clears throat> इस वाले पार्ट में क्या है, इसके राइट साइड में क्या है, एक ही क्या है, पोल है, मतलब ओड नंबर में पोल एग्जिस्ट कर रहे हैं, तो मतलब एक तो रूट लोकस इन दोनों के बीच में एग्जिस्ट करेगा, इन दोनों के बीच एग्जिस्ट नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि इसके राइट साइड में क्या है, नंबर ऑफ पोल कितने हैं, इवन है, और जब नंबर ऑफ पोल ओड होते हैं उसके लेफ्ट साइड में क्या होता है कि वो रूट लोकस एग्जिस्ट करता है। ऐसे ही क्या होगा, यहाँ पे, यहाँ पे हमारा रूट लोकस एग्जिस्ट करेगा, ओके, क्योंकि इसके राइट साइड में क्या है, number of <clears throat> pole and zero कितने हैं, ओड क्वांटिटी में है, ठीक है। तो यहाँ एग्जिस्ट करेगा और यहाँ एग्जिस्ट करेगा रूट लोकस हमारा, ठीक है, दो पॉइंट पर एग्जिस्ट करेगा। अब बात करते हैं सेंट्रोइड। सेंट्रोइड क्या है, माइनस टू, तो माइनस टू पे एंगल कितने बन रहे हैं, तीन एंगल। पहला कौन सा था हमारा सिक्सटी, दूसरा वन एट्टी, तीसरा थ्री हंड्रेड। तो अगर सिक्सटी की बात करें तो सिक्सटी कुछ ऐसे बन जाएगा, ओके, थ्री हंड्रेड कुछ ऐसे बन जाएगा और वन एट्टी कुछ ऐसे बन जाएगा। तो कहने का मतलब क्या है हमारा, एक रूट लोकस तो हमारा इसके पास से इन्फिनिटी पे जाएगा, एक क्या इसके पास से इन्फिनिटी पे जाएगा और एक इधर से इन्फिनिटी पे जाएगा, ओके। <clears throat> तो एक रूट लोकस हमारा क्या है, इस पॉइंट से स्टार्ट होगा, ठीक है, एक हमारा इस पॉइंट से स्टार्ट होगा और इन दोनों के बीच कोई पॉइंट होगा, ब्रेक हुए पॉइंट, वहाँ से क्या होगा ये रूट लोकस है, एक तो इसके पास से और एक इसके पास से, दोनों से क्या होगा इन्फिनिटी पे चला जाएगा, ओके। और तीसरा रूट लोकस हमारा क्या होगा, इस पॉइंट से स्टार्ट होगा और ये इधर से क्या होगा, इन्फिनिटी की तरफ चला जाएगा। तो हमारा रूट लोकस कैसे बनेगा, यहाँ से स्टार्ट हुआ, एक इधर चला गया, ठीक है, एक यहाँ से स्टार्ट हुआ वो इधर चला गया, और एक यहाँ से स्टार्ट हुआ वो इधर इन्फिनिटी की तरफ चला गया। तीनों क्या जा रहे हैं, इन्फिनिटी की तरफ जा रहे हैं, ठीक है। एक इस लाइन के पास से जाएगा, एक ऐसे जाएगा और एक वन एट्टी एंगल पे जाएगा। तो ये हमारा बनेगा root locus for a given transfer function. तो मैच कर लो।
तो अगर हम देखें तो बी इसके लिए राइट आंसर होगा, क्योंकि एक क्या जा रहा है, इसके पास से जा रहा है सिक्सटी थ्री हंड्रेड, ये यहाँ पे क्या है ब्रेक वे पॉइंट है, इसके पास से रूट लोकस जा रहा है और एक यहाँ से स्टार्ट होके इन्फिनिटी पे जा रहा है, तो वही हमने ड्रॉ किया था, तो इसके लिए राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी। ओके, तो हमने इसके लिए रूट लोकस डिजाइन कर लिया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हम्म, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ जाता है। Transfer function of a certain system is given by G S equal to S upon one plus S. Nyquist plot आपको प्लॉट करना है इसके लिए। तो नाइक्विस्ट प्लॉट में कुछ नहीं है, आपको मैग्नीट्यूड और एंगल निकालना होता है, ठीक है। तो हमें ये क्या दे रखा है, जी एस दे रखा है, इसको मैंने जी ओमेगा एम की टर्म में कर लिया कन्वर्ट। एस इक्वल टू क्या होता है, जे ऑफ ओमेगा, तो ये क्या बन जाएगा, J omega upon one plus J omega, ठीक है। अब इसका अगर मैग्नीट्यूड लिखूँ मैं तो वो क्या हो जाएगा, ओमेगा ओमेगा ही रहेगा और वन प्लस ओमेगा स्क्वायर, ऐसे तो लिखते हैं। मैग्नीट्यूड कैसे लिखते हैं, इसका मैग्नीट्यूड कितना हो गया, ओमेगा हो गया, और नीचे वाले का रियल पार्ट का स्क्वायर प्लस इमेजिनरी पार्ट का स्क्वायर का स्क्वायर रूट, तो वन प्लस ओमेगा स्क्वायर, ठीक है। ये इसका मैग्नीट्यूड हो गया। अगर फिर निक-, लिखते हैं अब इसका एंगल, तो इसका एंगल कितना होगा, जे ओमेगा, मतलब जे मतलब 90 डिग्री, जे का मतलब क्या होता है 90 डिग्री, ओके। और इसका एंगल कितना होगा, tan inverse imaginary part upon real part, ठीक है। ये नीचे है, ऊपर जाएगा तब क्या हो जाएगा, माइनस टेन इनवर्स ओमेगा, ठीक है। तो हमने इसको मैग्नीट्यूड फॉर्म में और एंगल फॉर्म में लिख लिया, ठीक है। अब हमें इसका नाइक्विस्ट प्लॉट करना है, तो हम क्या करते हैं, हम एक टेबल बनाते हैं, उसमें हम तीन वैल्यू लेंगे, एक तो ओमेगा की वैल्यू लेंगे, ठीक है, एक इसका मैग्नीट्यूड लेंगे जी जे ओमेगा जे ओमेगा, ठीक है, और एक उसका क्या लेंगे, एंगल लेंगे, ठीक है। और ओमेगा की वैल्यू हम जीरो पुट करेंगे और इन्फिनिटी पुट करेंगे, उन दोनों के लिए मैग्नीट्यूड निकाल लेंगे और एंगल निकाल लेंगे, ठीक है। और उन दोनों वैल्यूज़ के आधार पे हम इसको प्लॉट कर देंगे। तो जब मैंने ओमेगा की वैल्यू क्या ली, जीरो ली, ठीक है, यहाँ पे वैल्यू जीरो पुट करो तो ये क्या हो जाएगा, zero, zero upon one zero, omega क्या है जीरो, और ये zero, zero plus one one, नीचे वन आएगा, ऊपर क्या आएगा जीरो, और जीरो में अगर वन से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा जीरो, तो ये क्या आ गया जीरो, ठीक है। और एंगल की बात करें तो टेन इनवर्स जीरो कितना होता है, जीरो ही होता है, ओके। तो हमारा एंगल कितना आ गया नाइन्टी, और ध्यान रखना ये क्या है प्लस का नाइन्टी, ओके। एंगल हमारा क्या आ गया ओमेगा इक्वल टू जीरो पे प्लस का नाइन्टी। अब हम क्या करेंगे, ओमेगा की वैल्यू पुट करेंगे इन्फिनेटिव, तो इसमें अगर इन्फिनेटिव वैल्यू पुट करें तो इसको हम पहले सोल्व कर लेते हैं, ठीक है। ओमेगा है ऊपर, ठीक है, मैंने यहाँ से क्या किया ओमेगा स्क्वायर कॉमन लिया, और जब रूट से बाहर आएगा तो क्या होगा ओमेगा, ओमेगा, अंदर क्या बन जाएगा, one upon omega square plus का वन, ये ओमेगा से ओमेगा कैंसिल, तो हम इस वाले मैग्नीट्यूड फॉर्म को ऐसे भी लिख सकते हैं। अब इसमें हम ओमेगा की वैल्यू इन्फिनिटी पुट करेंगे, ठीक है। तो ये क्या बनेगा, one upon infinity, one upon infinity का मतलब जीरो और जीरो प्लस वन का मतलब वन, तो वन अपॉन वन क्या आ गया, वन। तो यहाँ पे कितना मैग्नीट्यूड आ गया, वन। अब निकालेंगे angle omega equal to infinity पे, तो 90 माइनस टेन इनवर्स इन्फिनिटी कितना होता है, 90 होता है। टेन नाइन्टी की वैल्यू क्या होती है, इन्फिनिटी, तो 90 माइनस 90 एंगल हमारा क्या आ गया, जीरो, ठीक है। तो हमें दो वैल्यू मिल गई, ओमेगा इक्वल टू जीरो पे, ओमेगा इक्वल टू इन्फिनिटी पे, जीरो नाइन्टी और वन और जीरो डिग्री, ओके। इसके बेस पे हम नाइक्विस्ट प्लॉट करेंगे। तो ये कैसे बनेगा, हमें दो पॉइंट मिल गए, क्या मिल गए कि जब इसकी वैल्यू ओमेगा की वैल्यू क्या थी, जीरो थी, तो इसका मैग्नीट्यूड कितना था, जीरो, और एंगल कितना था, प्लस का नाइन्टी, मतलब ये प्लस का नाइन्टी होगा। एंगल भी समझा देता हूँ आपको साथ साथ। जैसे ये मान लो हमारा क्या है, जीरो डिग्री एंगल है, ठीक है। अगर हम एंटी क्लॉकवाइज चलेंगे तो ये क्या होगा, प्लस का नाइन्टी, ये क्या होगा, प्लस का वन एट्टी, और ये क्या होगा, प्लस का टू सेवेंटी, ओके। और अगर हम क्लॉकवाइज चलेंगे तो जीरो के बाद ये क्या होगा, माइनस का नाइन्टी, ये क्या होगा, माइनस का वन एट्टी, और ये क्या होगा, माइनस का टू सेवेंटी, ठीक है। एंगल को हम ऐसे करते हैं, zero plus ninety plus eighty plus two seventy, इधर से चलेंगे तो minus ninety, minus one eighty और माइनस टू सेवेंटी, ठीक है। तो हमारा प्लस नाइन्टी कहाँ पे होगा, इस वाले एक्सिस पे होगा, ठीक है। तो ओमेगा इक्वल टू जीरो के लिए इसका मैग्नीट्यूड जीरो मान लिया मैंने, ये क्या है, मैग्नीट्यूड एक्सिस है, और ये क्या है, एंगल एक्सिस मान लो इसको, ठीक है। जी जे ओमेगा और जी जे ओमेगा, ओके। तो ओमेगा इक्वल टू जीरो के लिए इसकी वैल्यू क्या है, जीरो, और ओमेगा इक्वल टू इन्फिनिटी के लिए इसकी वैल्यू क्या है, वन। ये मान लिया, मान लिया मैंने कि यहाँ पे इसका मैग्नीट्यूड कितना है, वन है, ठीक है। तो इन दोनों को मिलाएंगे कैसे, इसके बेसिस से मिलाएंगे कि प्लस नाइन्टी एंगल है, मतलब ये ऊपर से मिलेगा, ओके। अगर माइनस नाइन्टी होता तो ये नीचे से मिलता, क्यों नीचे क्या होता है, माइनस नाइन्टी एंगल होता है, पर हमारा एंगल क्या है, प्लस एटी आ रहा है, तो ये कुछ ऐसे बनेगा, ठीक है। ये ऐसे डायरेक्शन होगी इसकी, यहाँ से यहाँ ऐसे जाएगा। तो ऑप्शन देखते हैं हमारे, इसके लिए मैं नाइक्विस्ट प्लॉट बनाना था तो हमने बना लिया, तो ए ऑप्शन तो बनेगा नहीं, बी, बी सही है इसका। ओमेगा इक्वल टू जीरो पे क्या आ रहा है, जीरो, ओमेगा इक्वल टू वन पे मैग्नीट्यूड कितना आ रहा है, वन, और ये ऐसे जाएगा क्योंकि एंगल हमारा क्या आ रहा था, प्लस का नाइन्टी, तो ये प्लस के नाइन्टी एंगल से होके जाएगा ओमेगा इक्वल टू इन्फिनिटी पे, तो हमारा बी ऑप्शन इसके लिए क्या हो जाएगा, राइट, ओके। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
तो क्या कह रहा है ये, लिस्ट वन लिस्ट टू दे रखी है आपको। लिस्ट वन में दे रखा है ट्रांसफर फंक्शन, लिस्ट टू में दे रखा है पोलर प्लॉट। ओके, तो आपको मैच करना है कि कौन सा पोलर प्लॉट किस वाले ट्रांसफर फंक्शन के लिए होगा। तो इसको करने से पहले आपको एक चीज़ समझनी चाहिए, ठीक है। अगर ये चीज़ समझ में आ गई आपको तो ऐसा क्वेश्चन आप देखते ही कर दोगे, ठीक है। अगर कोई सिस्टम क्या हो, टाइप जीरो, ठीक है, टाइप वन, टाइप टू, ओके, और टाइप थ्री, ओके। तो टाइप जीरो होगा तो यहाँ से स्टार्ट होगा, टाइप वन होगा तो यहाँ से स्टार्ट होगा, टाइप टू होगा तो यहाँ से स्टार्ट होगा, टाइप फोर होगा, थ्री होगा तो यहाँ से स्टार्ट होगा, ओके। और अगर क्या हो, ऑर्डर वन हो, ऑर्डर वन हो तो क्या होगा, यहाँ पे ख़त्म होगा, ठीक है। अगर ऑर्डर टू हो तो यहाँ पे ख़त्म होगा, ऑर्डर टू। और अगर ऑर्डर थ्री हो तो क्या होगा, यहाँ पे ख़त्म होगा। और अगर क्या हो, ऑर्डर फोर हो, ऑर्डर फोर तो यहाँ पे ख़त्म होगा। आपको बस ये याद रखना है, ठीक है। इससे आपके सारे डायग्राम बन जाएंगे पोलर प्लॉट के, ठीक है। और आपको पता है टाइप क्या होता है, number of poles at origin, poles at origin, okay. Transfer function में जो एस की पावर होती है वही क्या होती है, जो एस की पावर नॉर्मल होती है, जैसे one upon S into S plus one, ये जो है सिंगल एस की पावर होती है ना, उसे बोलते हैं टाइप नंबर। तो एस की पावर यहाँ वन है तो ये क्या हो जाएगा, टाइप वन। अगर यहाँ पे कोई एस नहीं होता तो क्या होता है, एस की पावर जीरो तो टाइप जीरो हो जाता, और एस की पावर टू होती है तो क्या टाइप टू हो जाता, ठीक है। टाइप नंबर में ऐसे कैलकुलेट करते हैं। और रही बात ऑर्डर की, तो ऑर्डर में क्या होता है, उसकी करेक्टरिस्टिक इक्वेशन लिखते हैं और जिसमें एस की जो हाईएस्ट पावर आती है वो इसका क्या होता है, ऑर्डर होता है, ठीक है। तो बस आपको ये याद रखना है, ठीक है। अब हम डायग्राम बना लेते हैं सबके लिए। तो पहला बनाते हैं इससे, पहला क्या है, one upon S into one plus S T, ठीक है। आपको ये दे रखा है, तो ये कैसे बनेगा, तो इसके लिए आप क्या लिखोगे, इसमें टाइप क्या है, वन है, क्योंकि एस की पावर यहाँ पे क्या है, वन है, और एस और एस एस स्क्वायर बनाएंगे, मतलब इसमें ऑर्डर क्या है, टू है, ऑर्डर इसका क्या है, टू। तो टाइप वन कहाँ से स्टार्ट हो रहे थे, टाइप वन यहाँ से स्टार्ट हो रहे थे और ऑर्डर टू यहाँ पे ख़त्म हो रहे थे, तो ये कुछ ऐसे यहाँ से स्टार्ट हो गया और यहाँ पे क्या हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। तो इसके लिए पोलर प्लॉट क्या बनेगा, यहाँ से स्टार्ट हुआ और यहाँ पे ख़त्म हो गया, ठीक है। तो ये वाला पोलर प्लॉट बनेगा जो कि इसमें ऑप्शन टू, ठीक है। तो ये क्या होगा, टू। अब बनाते हैं बी के लिए, तो बी पे, बी में क्या है, टाइप तो हमारा क्या है जीरो, क्योंकि एस सिंगल क्या है ही नहीं, वन है तो एस की पावर जीरो मतलब टाइप जीरो। और ऑर्डर की बात करें तो ऑर्डर क्या है हमारा टू, ठीक है। तो ये कैसे बनेगा, टाइप जीरो कहाँ से स्टार्ट हो रहे थे, यहाँ से स्टार्ट हो रहे थे, ऑर्डर टू यहाँ पे ख़त्म हो रहे थे, तो यहाँ से स्टार्ट होगा और इस पर ख़त्म होगा। ये तो हमने देखा था कि टाइप जीरो यहाँ से स्टार्ट होंगे और ऑर्डर टू पे ख़त्म होंगे, तो वैसा कुछ बनेगा। और वैसा डायग्राम किस में है, फोर में, तो बी का क्या होगा, फोर। ओके, अब बात करते हैं सी की, तो सी में क्या है, एस की पावर यहाँ पे क्या है, वन है, तो टाइप तो हमारा क्या हो गया, वन हो गया। ऑर्डर की बात करें तो एस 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 तीन बार एस है, तो मतलब एस की पावर थ्री हाईएस्ट पावर बनेगी इसमें, तो ऑर्डर इसका क्या हो गया, थ्री। तो क्या होगा ये, ये टाइप वन से स्टार्ट होगा और ऑर्डर थ्री ये वाला होगा इसका, वन आंसर होगा इसका, क्योंकि ये यहाँ से स्टार्ट होगा और ऑर्डर थ्री, जैसे टाइप वन यहाँ से स्टार्ट होगा और ऑर्डर थ्री यहाँ पे क्या होगा, ख़त्म होगा। तो इस वाले डायग्राम में क्या हो रहा है, यहाँ से स्टार्ट हो रहा है और ये यहाँ पे ख़त्म हो रहा है, तो इसके लिए वन राइट आंसर होगा, ठीक है। अब डी की बात करें तो डी में क्या है, टाइप तो हमारा क्या है टू, और ऑर्डर की बात करें तो क्या हो जाएगा टू वन और वन टू ये हो जाएगी, तो मतलब ऑर्डर फोर। हाईएस्ट पावर एस की क्या बनेगी, चार तक बनेगी, तो एस की पावर फोर बनेगी, तो मतलब ऑर्डर फोर हो गया। और टाइप एस की पावर टू है, मतलब नंबर ऑफ पोल ओरिजिन कितने हैं, दो है, तो टाइप हमारा क्या हो गया, टू हो गया। तो टाइप टू क्या होगा, यहाँ से स्टार्ट होगा और ऑर्डर फोर मतलब यहाँ पे ख़त्म होगा, तो इसके लिए थ्री क्या है, राइट आंसर है। तो हमने मैच कर लिए, ए के लिए क्या है टू, बी के लिए क्या है फोर, सी के लिए क्या है वन, डी के लिए क्या है थ्री, ठीक है। तो two four one three, two four one three, तो इसके लिए सी क्या होगा, राइट आंसर होगा। ओके, आपको बस ये याद रखना है, इससे आपके सारे पोलर प्लॉट बन जाएंगे, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारा, the frequency response of a linear system G J omega is provided in the tabular form. आपको एक रो में तो क्या दे रखा है, इसका मैग्नीट्यूड दे रखा है, और दूसरे में क्या दे रखा है, इसका एंगल दे रखा है, ठीक है। तो आपको गेन मार्जिन और फेज मार्जिन कैलकुलेट करनी है, गेन मार्जिन और फेज मार्जिन कैलकुलेट करनी है। ओके, तो पहले समझ लेते हैं कि इनको कैसे कैलकुलेट करते हैं। पहले बात करते हैं गेन मार्जिन की, ठीक है। तो गेन मार्जिन क्या होता है, वन अपॉन एक्स होता है, और जहाँ पे एक्स क्या है, मैग्नीट्यूड ऑफ जो हमारा गिवन फंक्शन है उसकी वैल्यू किस पे, omega phase cross over frequency पे, ठीक है। जो हम उसका मैग्नीट्यूड निकालेंगे उसे क्या कहते हैं, एक्स कहते हैं, ठीक है। और जब एक्स निकाल लेंगे फिर गेन मार्जिन निकाल लेंगे, वो क्या होगा, वन अपॉन एक्स, ठीक है। ये बात होगी गेन मार्जिन की। अब बात करते हैं फेज मार्जिन की। तो फेज मार्जिन क्या होता है, वन एटी प्लस फाइव। वहाँ पे फाइव क्या होगा, हम निकालेंगे जो हमारा गिवन ट्रांसफ़र फंक्शन है उसका omega equal to omega gain cross over frequency पे मैग्नीट्यूड निकालेंगे ना, वही हमारा क्या होगा, फाइव होगा, ठीक है। तो फाइव निकाल लेंगे और फेज मार्जिन निकाल लेंगे, ठीक है। अब आप सोचोगे कि ये फेज मार्जिन और गेन क्रॉस ओवर फ्रीक्वेंसी ये क्या होती है, इनको कैसे निकालते हैं। तो इनको निकालने के लिए आपने पढ़ा होगा कि हम क्या करते हैं, जो हमारा ट्रांसफ़र फंक्शन है उसमें क्या करते हैं, हम ओमेगा इक्वल टू ओमेगा क्या करेंगे, गेन क्रॉसओवर फ्रीक्वेंसी पुट कर देंगे, ओमेगा को क्या करेंगे, ओमेगा जी से रिप्लेस कर देंगे और इसकी वैल्यू क्या कर देंगे, वन पुट कर देंगे। तो यहाँ से हमें ओमेगा की जो वैल्यू मिलेगी वो क्या होगी, गेन क्रॉसओवर फ्रीक्वेंसी, ओके। और अगर हम एंगल को क्या करें, माइनस वन एटी पुट कर दें और इस पर जो फ्रीक्वेंसी निकलेगी वो क्या होती है, फेज क्रॉसओवर फ्रीक्वेंसी, ठीक है। तो इन दोनों रिलेशन से हम क्या करेंगे, गेन क्रॉसओवर फ्रीक्वेंसी और फेज क्रॉसओवर फ्रीक्वेंसी निकालेंगे और उसके बाद हम क्या करेंगे, फाई और एक्स की वैल्यू निकालेंगे और उनसे क्या निकल जाएगी, गेन मार्जिन और फेज मार्जिन, ठीक है। तो ये इससे रिलेटेड फॉर्मूले हैं सारे, गेन मार्जिन कैसे निकलती है, फेज मार्जिन कैसे निकलती है और गेन क्रॉसओवर फ्रीक्वेंसी कैसे निकलती है और फेज क्रॉसओवर फ्रीक्वेंसी कैसे निकलती है, ठीक है। ये सब आपने पढ़ रखा है CONTROL SYSTEM में। अब करते हैं क्वेश्चन, ठीक है। <clears throat> पहले निकालते हैं हम गेन मार्जिन, ठीक है। तो गेन मार्जिन के लिए पहले हमें निकालना पड़ेगा एक्स, ठीक है। तो एक्स क्या होता है, अभी हमने देखा था कि गेन क्रॉसओवर फ्रीक्वेंसी पे मैग्नीट्यूड होता है, ठीक है। तो गेन क्रॉसओवर फ्रीक्वेंसी कैसे निकालते हैं अपन, फेज क्रॉसओवर फ्रीक्वेंसी। अभी देखा था हमने एक्स क्या था, मैग्नीट्यूड था हमारा जो दे रखा हमें सिग्नल, उसका फेज क्रॉसओवर फ्रीक्वेंसी पे जो मैग्नीट्यूड था ना वो क्या था, एक्स, ठीक है। और फेज क्रॉसओवर फ्रीक्वेंसी निकालते हैं हम किससे, एंगल ले लेते हैं कितना, 180, तो 180 एंगल पे जाते हैं, ठीक है। ये हमारा क्या है, 180, तो 180 एंगल पे क्या निकलती है, फेज क्रॉसओवर फ्रीक्वेंसी। और हमें डायरेक्ट हमें दे रखा है मैग्नीट्यूड, हमें इस फ्रीक्वेंसी पे क्या दे रखा है, मैग्नीट्यूड दे रखा है, वो डायरेक्ट वैल्यू किसकी हो गई, एक्स की वैल्यू हो गई। ये तो निकालते हैं हम 180 पे क्या, माइनस वन एटी पे क्या निकालेंगे, फेज क्रॉसओवर फ्रीक्वेंसी, और उस फेज क्रॉसओवर फ्रीक्वेंसी को क्या करेंगे, मैग्नीट्यूड में पुट करेंगे तो हमें क्या मिलेगी, एक्स की वैल्यू। और इन्होंने डायरेक्ट वैल्यू दे रखी है हमें कि माइनस वन एटी पे इसकी वैल्यू कितनी है, पॉइंट फाइव, तो ये वैल्यू हो गई हमारी किसकी, एक्स की, ओके। ये वैल्यू हो गई हमारी एक्स की। तो अब निकालो गेन मार्जिन, गेन मार्जिन क्या होगा, वन अपॉन एक्स मतलब टू, पर हमें यहाँ पे क्या दे रखा है, डेसिबल में दे रखा है, ठीक है। तो डेसिबल में कैसे कन्वर्ट करते हैं, गेन मार्जिन इन डेसिबल कैसे करेंगे, ट्वेंटी लॉग टू, ठीक है। इसकी वैल्यू हमें नहीं पता, पर इतना पता है इसकी वैल्यू क्या आएगी, पॉजिटिव आएगी, ठीक है, क्योंकि यहाँ पॉइंट में होता है ना तब नेगेटिव आती है, पर टू के लिए क्या होगी, लॉग टू की वैल्यू पॉजिटिव वैल्यू होगी, तो यहाँ पे क्या आएगी, पॉजिटिव वैल्यू आएगी, ठीक है। तो यहाँ से हमारा ये ऑप्शन और ये ऑप्शन तो क्या हो गया, एलिमिनेट हो गया, ठीक है। अगर हम अब क्या निकाल लें, फेज मार्जिन निकाल लें, तो हमें पता लग जाएगा कि हमारा कौन सा आंसर सही है। तो अब निकालते हैं फेज मार्जिन, ठीक है। तो फेज मार्जिन में क्या करते हैं हम, मैग्नीट्यूड क्या लेते हैं, वन लेते हैं, ठीक है, और उस पर जो क्या है एंगल आता है वो क्या होता है फाइव, तो एंगल कितना आ रहा है माइनस का वन फिफ्टी, तो ये किसकी वैल्यू हो जाएगी फाइव की, ओके। तो फाइव की वैल्यू क्या आ गई वन एट्टी, और फेज मार्जिन क्या होता है वन एट्टी प्लस फाइव, तो वन एट्टी फाइव की वैल्यू क्या आई थी माइनस वन फिफ्टी, तो मतलब प्लस का थर्टी डिग्री आ गया, ठीक है। फेज मार्जिन हमारा गया प्लस का थर्टी डिग्री, तो कहने का मतलब क्या हुआ कि ये हमारा क्या हो गया राइट आंसर, ठीक है, प्लस का थर्टी और ये भी क्या होगी पॉजिटिव। तो इस क्वेश्चन के लिए हमारा क्या होगा सिक्स डेसिबल और थर्टी डिग्री गेन मार्जिन और फेज मार्जिन, ठीक है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे क्या कह रहा है, the transfer function of a system is hundred one plus point two five S plus one point point five S, ठीक है। हमें निकालनी है कॉर्नर फ्रीक्वेंसी, तो कॉर्नर फ्रीक्वेंसी के लिए आपको कुछ नहीं करना, आपको इसको hundred one plus S upon F R की फॉर्म में कन्वर्ट कर देना है। तो पॉइंट टू फाइव को कन्वर्ट करेंगे तो क्या हो जाएगा फोर, और नीचे वाला क्या होगा one plus S upon two, okay. क्या करेंगे इसे पॉइंट हटाएंगे, ठीक है, ये दो से कैंसिल आउट हो जाएगा। ऐसे ही नीचे क्या आएगा हंड्रेड आएगा, ट्वेंटी फाइव बाई फोर, तो ये क्या आएगा वन बाई फोर, ये क्या आएगा वन बाई टू, और ये जो दोनों होती है ना ये क्या होती है कॉर्नर फ्रिक्वेंसी होती है, ठीक है। जो हमारा ट्रांसफर फंक्शन होता है ना उसको एस अपॉन इस फॉर्म में कन्वर्ट कर लेंगे, और जो नीचे वैल्यू आएगी ना वही क्या होती है हमारी कॉर्नर फ्रिक्वेंसी होती है। तो इसके लिए आंसर क्या होगा टू एंड फोर, ओके। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो इसमें क्या कह रहा है ये कि आपको Laplace transform of a damped sine wave, okay. तो ये कह रहा है कि ई की पावर माइनस ई की पावर माइनस एटी और साइन ओमेगा टी, ओके। इसके लिए क्या कह रहा है ये ई की power minus A T sine of omega T, okay. इसके लिए आपको क्या लिखना है, लाप्लास ट्रांसफॉर्म लिखना है इसका। तो आपको पता है कि साइन ओमेगा टी का लाप्लास क्या होता है, लाप्लास क्या होगा इसका, Laplace of sine omega t हमने पढ़ रखा है, omega upon S square plus omega square. और अगर हम इसको ई की पावर माइनस ए टी से मल्टीप्लाई कर देंगे तब क्या होगा, एस की वैल्यू में क्या होगा, चेंज होगा, तो ये क्या बन जाएगा, omega upon S plus A का स्क्वायर प्लस ओमेगा स्क्वायर। तो सी इज का क्या होगा, राइट आंसर। ये क्या डायरेक्ट फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन आ गया आपके, ठीक है। ये हमने दो तीन बार पहले भी सोल्व कर चुके हैं, इसलिए मैंने आपको इसका डायरेक्ट आंसर बता दिया, ठीक है। लाप्लास का क्या, साइन का क्या होता है, ये होता है। और अब अगर इसको ई की पावर माइनस एटी से मल्टीप्लाई करेंगे तो बाकी टर्म में कोई चेंज नहीं होगा, बस एस क्या हो जाएगा, एस प्लस ए हो जाएगा। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, a system is described by a state equation. Okay, तो हमें पता है स्टेट इक्वेशन क्या होती है, X dot T equal to क्या होती है, A of X T plus B U T. Okay, ये होती है हमारी स्टेट इक्वेशन, ठीक है। तो ये हमारी हो जाएगी मैट्रिक्स ए और ये हो जाएगी हमारी मैट्रिक्स बी, ठीक है। और आपको निकालना है स्टेट ट्रांजिशन मैट्रिक्स। ओके, तो आपको पता ही है स्टेट ट्रांजिशन मैट्रिक्स क्या होती है, ई की पावर ए टी, वो क्या होती है, Laplace inverse of S I minus A का इनवर्स, ये तो होता है। तो आपको इसमें ए क्या दे रखा है, टू जीरो जीरो टू। ओके, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, एस आई माइनस ए, जहाँ पे आई क्या है, आइडेंटिटी मैट्रिक्स। ओके, जिसकी वैल्यू क्या होती है, zero one one zero. Okay, one zero zero one होती है उसकी वैल्यू, ठीक है। और उसको हम किससे मल्टीप्लाई करेंगे, एस से, एस के यहाँ पे एज ए कांस्टेंट वर्क करेगा, ठीक है। तो एस आई माइनस ए निकाल लेते हैं सबसे पहले, ठीक है। तो ये क्या होगा, ये हो जाएगा एस जीरो जीरो एस, क्योंकि हम क्या करेंगे, एस को आइडेंटिटी मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे जीरो वन, तो वन का एस से मल्टीप्लाई करेंगे तो ऐसा आ जाएगा जीरो जीरो एस, ठीक है। माइनस इसको किससे करना है, ए से, तो टू जीरो जीरो टू। ओके, तो एस आई माइनस ए हमारी क्या आ गई मैट्रिक्स है, S minus two zero zero S minus two, ठीक है। ये हमारी आ गई एस माइनस ए की मैट्रिक्स। ओके, अब हमें इसका क्या करना है, इन्वर्स निकालना है, ठीक है। <clears throat> तो इन्वर्स निकालते हैं तब क्या करते हैं हम, ला इसका क्या करना है, इन्वर्स निकालना है हमें, एस आई माइनस ए का क्या करना है, इन्वर्स निकालना है। तो इन्वर्स में क्या करेंगे हम, adjective S I minus A divide by इसका मोड निकालेंगे हम, इसका मोड हो जाएगा, ठीक है। तो एडजेक्टिव इसका कैसे लिखेंगे, शॉर्टकट फॉर्म क्या होती है इसकी कि ये वाला, ये वाली इधर आ जाएगी और ये वाली इधर आ जाएगी और इन दोनों को क्या करते हैं, माइनस से मल्टीप्लाई करते हैं। टू बाई टू मैट्रिक्स का शॉर्टकट फॉर्म क्या होती है निकालने की, इनवर्स एडजेक्टिव निकालने की, कि ये दोनों क्या रहती है, सेम रहती है, इधर आ जाएगी और ये इधर आ जाएगी और इनमें क्या होगी, माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे। तो एस माइनस टू की जगह क्या आ जाएगा, ये वाला आ जाएगा, तो यहाँ पे एस माइनस टू आ जाएगा और जीरो को माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो ही रहेगा, ऐसे ही इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो ही रहेगा। अब इसकी जगह क्या आ जाएगी, ये टर्म आ जाएगी, दोनों क्या सेम है तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अपॉन इसका मोड, इसकी मोड वैल्यू कैसे निकालेंगे, क्या होता है, दिस माइनस दिस, ओके, ये तो होता है। पहले ये मल्टीप्लाई करते हैं हम, कैसे करते हैं, जैसे ए बी सी डी कोई मैट्रिक्स है, ठीक है, हमें इसका निकालना है मोड, तो क्या करते हैं, पहले इनको मल्टीप्लाई करते हैं ए डी और माइनस, फिर इसको मल्टीप्लाई करेंगे बी सी, तो ऐसे इसको करेंगे तो ये क्या आ जाएगा, एस माइनस टू का स्क्वायर, क्यों एस माइनस टू का एस माइनस टू से किया तो इसका स्क्वायर हो गया, माइनस इन दोनों करेंगे जीरो से जीरो करेंगे तो जीरो, तो ये हमारा निकल के आ गया एस आई माइनस ए का इनवर्स, ठीक है। इसको और सोल्व करें तो हम क्या हो जाएगा, ये एस माइनस टू को एस माइनस टू से डिवाइड करेंगे स्क्वायर से तो क्या बचेगा, one upon S minus two, zero zero, यहाँ भी क्या बचेगा एस माइनस टू, ओके। तो ये आ गया हमारा एस आई माइनस ए का इनवर्स। अब हमें निकालनी है स्टेट ट्रांजिशन मैट्रिक्स, वो क्या होती है, इसका लाप्लास इनवर्स लेते हैं हम, एस आई माइनस ए के इनवर्स का लाप्लास इनवर्स लेते हैं हम, ठीक है। तो ले लीजिए one upon S minus two, इसका लाप्लास क्या होगा, ई की पावर टू टी, जीरो का जीरो जीरो और ई की पावर टू टी। तो ये हो गई हमारी क्या आ गई, स्टेट ट्रांजिशन मैट्रिक्स, ठीक है। तो ऑप्शन से मैच कर लीजिए, तो इसके लिए A is the right answer, E की पावर टू टी जीरो जीरो ई की पावर टू टी, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो क्वेश्चन में क्या दे रखा है, a linear time invariant system is described by the following dynamic equation. Okay, एक ये इक्वेशन है और एक ये इक्वेशन है, और हमें यहाँ पे ए मैट्रिक्स दे रखी है, बी मैट्रिक्स और सी मैट्रिक्स, ओके, जिनकी वैल्यू हमें दे रखी है कि ए मैट्रिक्स की वैल्यू क्या है, ये बी की ये और सी की ये है। हमें चेक करनी है कि सिस्टम कंट्रोलेबल है या ऑब्जर्वेबल है या दोनों है या दोनों ही नहीं है, ठीक है। तो इसको चेक करने के लिए क्या कंडीशन होती है, क्यू सी हम कैसे चेक करते हैं, कोई हमें अनऑर्डर की मैट्रिक्स दे रखी है हमें, तो उसके लिए क्या करेंगे, बी ए बी ए स्क्वायर बी, ठीक है, ये कहाँ तक चलेगी, ए की power minus N B, okay. और ऑब्जर्वेबिलिटी कैसे चेक करते हैं हम, सी की पावर टी, ए की पावर टी, सी की पावर टी, या ए के पावर ट्रांसपोज बोल दो इसे, ए का ट्रांसपोज का स्क्वायर और सी का ट्रांसपोज और ए के ट्रांसपोज की पावर एन माइनस वन और सी का ट्रांसपोज, ठीक है। इनसे कैलकुलेट करते हैं। अगर क्यू सी की वैल्यू क्या है, नॉट इक्वल टू जीरो आए तो वो सिस्टम हमारा क्या होगा, ऑब्जर्वेबल, ऑब्जर्वेबल, ओके। और अगर हमारी क्यू नॉट की वैल्यू क्या है, नॉट इक्वल टू आए, जीरो आए तो क्या होगा, मतलब ये क्या होगा, कंट्रोलेबल, सी मतलब controllable, okay, O for observable, ये हमारा क्या होगा, ऑब्जर्वेबल, ओके। अब बात करते हैं दिए हुए सिस्टम की। तो यहाँ पे हमें क्या है, सेकंड ऑर्डर की इक्वेशन दे रखी है, तो इसके लिए हमारी क्यू सी और क्यू नोट मैट्रिक्स क्या बन जाएगी, क्यू सी हमारी बन जाएगी बी ए बी, ओके, और क्यू नोट हमारी बन जाएगी क्या, सी की पावर ट्रांसपोज, ए का ट्रांसपोज और सी का ट्रांसपोज। ये दोनों मैट्रिक्स हम कैलकुलेट करेंगे फॉर गिवन डाटा, फिर उनकी क्या करेंगे, मोड की वैल्यू कैलकुलेट करेंगे। अगर वो नॉट इक्वल टू जीरो आई मतलब ये कंट्रोलेबल और ऑब्जर्वेबल होगी, और जीरो आ गई मतलब not controllable and not observable होगी, ओके। तो हमें बी तो दे रखा है, बी मैट्रिक्स दे रखी है हमें, हमें निकालना है ए बी, ठीक है, जिससे हमारी क्या बन जाएगी, कंट्रोलेबल मैट्रिक्स बन जाएगी। तो ए बी क्या होगा, ए मैट्रिक्स, ए मैट्रिक्स हमारी क्या है, जीरो वन, ये वाली है ए मैट्रिक्स, जीरो वन माइनस टू माइनस थ्री, तो माइनस टू और माइनस थ्री, ठीक है। बी मैट्रिक्स हमारी क्या है, जीरो वन, ठीक है। और मल्टीप्लाई करने के लिए क्या होता है, हम कैसे चेक करते हैं, इसका ऑर्डर कितना है टू इंटू टू, इसका ऑर्डर कितना है टू इंटू वन, तो ये और ये क्वांटिटी मैच कर रही है, मतलब इन दोनों में आपस में मल्टीप्लाई कर सकते हैं, और हमें रिजल्टेंट मिलेगा वो क्या मिलेगा, टू इंटू वन में मिलेगा, ठीक है। तो इसको मल्टीप्लाई करते हैं, इसमें क्या करते हैं, इसकी रो लेते हैं और इसका क्या लेते हैं, कॉलम लेते हैं। तो जीरो को जीरो से मल्टीप्लाई किया तो क्या है जीरो, फिर वन को वन से मल्टीप्लाई किया तो क्या है वन, और जीरो प्लस वन क्या हो जाएगा वन, ठीक है। ऐसे सेकेंड रो को हम इस कॉलम से मल्टीप्लाई करेंगे, तो माइनस टू को हमने जीरो से मल्टीप्लाई किया तो क्या हो गया जीरो, और माइनस थ्री को क्या किया वन से मल्टीप्लाई किया, और जीरो माइनस थ्री क्या हो जाएगा माइनस का थ्री, ठीक है। तो ये हमारी ए बी मैट्रिक्स बन गई। अब हमें क्या करना है, हमें क्यू सी वो हमारी क्या होती है बी और ए बी, ठीक है। तो हमारी बी मैट्रिक्स क्या है जीरो वन जीरो वन, ओके, और ए बी हमने कैलकुलेट की वो क्या आ गई वन माइनस थ्री, ठीक है। अब हमें क्या करना है, हमारी क्यू सी मैट्रिक्स बन गई, अब हमें इसका मोड वैल्यू निकालनी है। तो इसकी मोड वैल्यू कैसे निकलती है, हम इसको इससे मल्टीप्लाई करते हैं माइनस इसको इससे मल्टीप्लाई करते हैं, तो इसकी वैल्यू क्या आ गई माइनस वन, जो कि क्या है नॉट इक्वल टू जीरो। इसका मतलब हमारा सिस्टम क्या है कंट्रोलेबल, ओके, कंट्रोलेबल हमारा सिस्टम है, कंट्रोलेबल, ओके, अब चेक करेंगे ऑब्जर्वेबिलिटी इसकी। तो हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए सी का ट्रांसपोज और ए का ट्रांसपोज, ठीक है, और ए का ट्रांसपोज सी के ट्रांसपोज से मल्टीप्लाई। तो हमें सी मैट्रिक्स क्या दे रखी है, वन वन, तो यहाँ से सी का ट्रांसपोज तो क्या हो जाएगा वन वन, क्योंकि जो ये वाला यहाँ हो जाएगा और ये जो रो है ना वो इधर कॉलम में कन्वर्ट हो जाएगी। ट्रांसपोज हम ऐसे तो लेते हैं कि रो को कॉलम कर देते हैं, कॉलम को रो कर देते हैं, ठीक है। तो ये क्या है, रो मैट्रिक्स है, ये कॉलम मैट्रिक्स बन जाएगी ट्रांसपोज में, ठीक है। अब हमें निकालना है क्या, ए का ट्रांसपोज और सी का ट्रांसपोज, ठीक है। तो ए का ट्रांसपोज करते हैं, इसकी जो रो है वो क्या बन जाएगी कॉलम, तो ये क्या हो जाएगा जीरो वन, और सेकंड रो क्या बन जाएगी सेकंड कॉलम माइनस टू और माइनस थ्री, ओके। फिर सी का ट्रांसपोज हमने निकाला था क्या है वन वन, तो यहाँ से हमको ए का ट्रांसपोज और सी का ट्रांसपोज मिल जाएगा। तो इनको मल्टीप्लाई करना है, तो जीरो को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो, माइनस टू को वन से करेंगे तो माइनस का टू, तो जीरो और माइनस टू क्या हो जाएगा माइनस का टू। ऐसे इसको करेंगे वन इंटू वन वन और माइनस थ्री इंटू वन मतलब माइनस थ्री, तो वन माइनस थ्री क्या हो जाएगा माइनस का टू, ओके। तो ए की पावर टी, ए का ट्रांसपोज और सी का ट्रांसपोज हमारा क्या आ गया माइनस टू माइनस टू। अब हम जानते हैं कि ऑब्जर्वेबिलिटी मैट्रिक्स क्या होती है, सी का ट्रांसपोज ए का ट्रांसपोज सी का ट्रांसपोज, दोनों वैल्यू में पता है। सी का ट्रांसपोज क्या है वन वन, ए का ट्रांसपोज सी का ट्रांसपोज क्या हमने क्या निकाला minus two minus two minus two minus two, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इसका मोड वैल्यू कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, इसको इससे मल्टीप्लाई करते हैं, माइनस इसको इससे मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है। तो माइनस टू और plus two, minus two plus two क्या हो जाएगा जीरो, इसकी वैल्यू जीरो आ गई, इसका मतलब ये क्या है नॉट ऑब्जर्वेबल, नॉट ऑब्जर्वेबल। तो हमने क्या चेक किया, पहले चेक किया कंट्रोलेबिलिटी, तो वो क्या आ रहा था कंट्रोलेबल, और दूसरा क्या आ गया नॉट ऑब्जर्वेबल। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा कंट्रोलेबल बट अनऑब्जर्वेबल, ठीक है, क्योंकि हमने निकाला था क्यू सी क्या आया था नॉट इक्वल टू जीरो मतलब कंट्रोलेबल, और क्यू नॉट हमारा क्या आ गया जीरो मतलब नॉट ऑब्जर्वेबल। तो हमारा आंसर क्या हो गया कंट्रोलेबल बट नॉट ऑब्जर्वेबल या अनऑब्जर्वेबल, ओके। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ जाते हैं, ट्रांसफर फंक्शन निकालना, ओके। तो हमें क्या दे रखा है, a linear system described by the following state equation. हमें दे रखी है मैट्रिक्स ए, मैट्रिक्स बी और मैट्रिक्स सी, ओके। हमें इस, इनकी हेल्प से क्या निकालना है, ट्रांसफर फंक्शन निकालना है, ठीक है। तो उसका फॉर्मूला क्या होता है, ट्रांसफर फंक्शन होता है हमारा सी C S I minus A का inverse into B plus D, पर यहाँ पे डी दे नहीं रखा तो उसको जीरो मान लेंगे। तो हमारा ट्रांसफर फंक्शन का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, C S I minus A का इनवर्स और बी, ये इसके क्या है मल्टीप्लाई में है, सी मैट्रिक्स है ये, ये मैट्रिक्स और ये बी मैट्रिक्स है। इसको जब सोल्व करेंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, ट्रांसफर फंक्शन, ठीक है। तो सबसे पहले हम निकालते हैं S I minus A, S I minus A, okay. तो वो कैसे निकलेगा, एस जीरो जीरो एस, ये तो हो गया एस आई की value minus A, A matrix में क्या दे रखी है, zero minus two one minus three, तो जीरो वन माइनस टू और माइनस थ्री ये दे रखी है हमें। तो यहाँ से एस आई माइनस ए क्या आ गया, इससे ये एल फर्स्ट वाले से क्या होगा, फर्स्ट एलिमेंट माइनस होगा तो ये क्या होगा एस, और जीरो से माइनस टू मतलब प्लस का टू, और जीरो से वन तो minus one, S plus three. तो ये आ गई हमारी S I minus A matrix, okay. और हमें निकालना क्या है, एस आई माइनस ए का इनवर्स, तो वो कैसे निकालते हैं, adjective S I minus A upon mod value of S I minus A, ऐसे तो करते हैं। और टू बाई टू मैट्रिक्स के लिए हम एडजेक्टिव कैसे निकालते हैं, इन दोनों इक्वेशंस को क्या करते हैं आपस में इंटरचेंज कर देते हैं, ओके। तो क्या होगा, ये वाली वैल्यू इधर आ जाएगी तो एस प्लस थ्री, और ये वाली वैल्यू क्या आ जाएगी इधर आ जाएगी एस, और इन दोनों वैल्यूज़ को हम क्या करते हैं माइनस से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो ये क्या हो जाएगा माइनस का टू और ये क्या हो जाएगा प्लस का टू। ये आ गई हमारी adjective S I minus A की वैल्यू, और डिवाइड बाई क्या इसकी मोड वैल्यू निकालनी है। तो मोड वैल्यू कैसे कैलकुलेट करते हैं हम, पहले इसको इससे मल्टीप्लाई करते हैं, माइनस इन दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है। तो क्या आ गई S square plus three S, और ये माइनस और माइनस और प्लस हो जाएगा तो टू, क्योंकि इन दोनों का मल्टीप्लाई माइनस इन दोनों का मल्टीप्लाई, तो माइनस टू है और माइनस टू माइनस क्या हो जाएगा प्लस का टू, तो ये बन जाएगा हमारा एस आई माइनस ए का इनवर्स, ठीक है। फिर हमें निकालना क्या है, ये वाली वैल्यू निकालनी है हमको, C S I minus A का इनवर्स बी, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, ये जो हमारी इक्वेशन आ गई ना इसको बी से मल्टीप्लाई कर देते हैं, मतलब हम S I minus A inverse B calculate कर लेते हैं, ठीक है। तो हमारी मैट्रिक्स क्या है, one upon S square plus three S plus two तो आ गया हमारा, ठीक है। और ये मैट्रिक्स क्या हो जाएगी, S plus three minus two one और एस, ठीक है। फिर बी मैट्रिक्स, हमारी बी मैट्रिक्स क्या दे रखी है हमें, टू जीरो, तो वहाँ पे क्या आ जाएगा टू और जीरो, ठीक है। अब इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तो ये वाली रो और ये वाला कॉलम, तो मल्टीप्लाई करो क्या आएगा टू एस प्लस सिक्स और ये जीरो हो जाएगा और ये टू, ये तो आएगा टू एस प्लस सिक्स और यहाँ से क्या आएगा टू और ये जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो हमने ये कैलकुलेट कर लिया और हमारा ट्रांसफर फंक्शन क्या होता है, C S I minus A का इनवर्स और बी। तो हमने इतना पार्ट कैलकुलेट कर लिया, इसको अब सी मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई करना रहा है, ठीक है। तो सी मैट्रिक्स हमारी क्या है, zero three zero three, okay. इसको हम इससे मल्टीप्लाई करना है, इससे टू एस प्लस सिक्स और टू से, ठीक है। और हमारा डिवाइड में क्या है, S square plus three S plus two. अब इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये क्या है, वन इंटू टू की मैट्रिक्स और ये क्या है, टू इंटू वन की मैट्रिक्स, ठीक है। तो मल्टीप्लाई कर सकते हैं और इससे क्या आएगी, वन बाई वन की मैट्रिक्स आएगी, ठीक है। तो जीरो को हम इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो हो जाएगा, थ्री को इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, six upon S square plus three S plus two. तो ये आ गया हमारा ट्रांसफर फंक्शन, ठीक है। तो क्या होगा हमारा बी राइट आंसर होगा, ठीक है। Thank you.